हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैए वीडियो टुटोरियल एंड टुड़ेए एंड प्रोपोर्शनल चैप्टर हम रेशो एंड प्रोपोर्शनल चैप्टर च्राट करने जा रहे हैं तो सबसे पहले हमें ये पता होना चीए कि रेशो होता कै और find out को कैसे करते हैं एंड और बी को हम ratio बोलते हैं या फिर a is to b को Ratio को हम या फिर A to B करके define करें या फिर A divided by B करके define करें बात एक ही होती है Ratio को हम find out कैसे करते हैं हम एक example के तुरू इसको समझते हैं Suppose दो class हैं Section A and Section B Section A में boys पढ़ते हैं और Section B में girls पढ़ती हैं 60 boys Section A में पढ़ते हैं and 30 girls Section B में पढ़ती हैं अगर अब हमें कोई बोले कि boys to girls का ratio निकालो boys to girls का ratio निकालो जो A और B section में पढ़ते हैं तो हम उसको बोल सकते हैं कि 60 is to 30 is the ratio of boys to girls पर ये हमारा एक exact ratio नहीं है exact ratio हमारा वो होता है जब कोई ratio आगे simplify नहीं होता तो हम देख सकते हैं कि ये digit आगे simplify हो सकती है तो ये अभी एक exact ratio नहीं है हमारा तो इस ratio को हम 60 divided by 30 भी लिख सकते हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ratio को हम A to B करके define करें या फिर A divided by B करके define करें बात एक ही होती है तो हम इसको आज जैसे भी define कर सकते हैं तो इसको हम simplify कर देते हैं 2 divided by 1 अब 2 divided by 1 को हम 2 is to 1 करके भी define कर सकते हैं तो 2 is to 1 हमारा ratio है ये वो ratio जब आगे simplify नहीं होगा तो जब ये ratio आगे simplify नहीं हो सकता तो ये हमारा क्या है एक exact ratio तो हम बोल सकते हैं कि 2 is to 1 is the ratio of boys is to girls जो A और B section में पढ़ती है ठीक है और यही अब हमारा answer है पर ratio निकालते वक्त एक चीज़ ध्यान में जरूर रखनी चाहिए कि quantity सेम होनी चाहिए जिनका हम ratio निकाल रहे हैं अगर हम यहाँ पर students की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर भी हम students की बात करेंगे suppose राम की income 5000 है मुकेश का expenditure 2000 है तो हम इनका आपस में ratio नहीं निकाल सकते हैं हम income is to expenditure का ratio नहीं निकाल सकते हैं यह गलत हो हो क्योंकि यह income है हमारी यह expenditure है अगर हमें दोनों income दी होती है या फिर दोनों expenditure दी होते तह हम इनका आपस में ratio निकाल सकते हैं it means income is to income होगा sorry sorry income is to expenditure का हम कभी ratio नहीं निकाल सकते तो यह गलत है हम income is to income का ratio निकालेंगे या फिर expenditure is to expenditure का निकालेंगे तो फ्रेंड्स ये था रेश्यो एंट प्रोपोर्शनल का एक च्छोटा दा बेसिक एंड इंड कोड़क्शन और अब हम आगे कुछ ऐसे कोशन करेंगे जो एक्जाम्स में आते हैं और जिस्टाप कोशन एक्जाम में बारबर देखने हों मिलते हैं और चन्द कोशन से हमें रेश्योएंट प्रोपोशनल चेप्टर समयने में असानी होगी पहला कोशन देखते हैं इसमें हमें A इस्टूB दरका है 2 इस्टू 3 और B इस्टू C दरका है 1 इस्टू 4 फाइंड रूट हमें करना है A इस्टू B इस्टू C ऐसे question के लिए एक simple method होता है A is to B और B is to C जो हमें question में given है उनमें हमें A के नीचे A place करना है और जो जगे खाली पड़ी है उनके अंदर में backward और forward मेंसे कोई एक digit place करनी है यहाँ पर B है आगे तो B place कर दिया यहाँ पर इसके पीछे B है तो B place कर दिया तो यह एक हमारा formula हो गया इसमें हम digit place कर दें 2 is to 3 1 is to 4 1 3 अब इसको आपसे multiply कर दो 2 multiply by 1 2 3 multiply by 1 3 3 multiply by 4 12 तो यह ratio आगे simplify नहीं होगा तो यह ही हमारा answer है second question देखते है इसमें भी हमें A is to B दे रखका है B is to C दे रखका है तो find order हमें करना है A is to B is to C है तो यह भी हम ऐसी करेंगे यह बडरा सुख़ि जया होगि मेसा यह से पारा है 0,5 is to 14 6 आसा अब थर्ड कोर्शन देख लेए इसमें हमें P is to K you day रखा है क्यो is to R देखा है और R is to S दे रखा है पर इसमें हमें P is to K you is to R is to S नहीं find out करना है इसमें हमें सिर्फ P is to S find out करना है इसमें हमें ये find out नहीं करना है इसमें सिर्फ हमें P and S find out करना है तो इसको हम उस method से भी कर सकते हैं जैसे P is to Q and Q is to R and R is to S इस method से भी हम कर सकते हैं बट ये एक long method हो जाएगा इसमें time बहुत लगेगा तो जब भी हमें question में सिर्फ की first and last digit find out करने को बोला जाए it means P is to S find out करने को बोला जाए तो हमें simple सा एक formula अपनाना है P divided by S P is to S को हम P divided by S भी लिख सकते हैं and जो हमें question में given हैं उनको हम multiply कर दें हापस में P is to Q को हम P divided by Q भी लिख सकते हैं Q is to R को हम Q divided by R भी लिख सकते हैं और R is to S को हम R divided by S भी लिख सकते हैं P की value डाली 8 divided by 15 5 divided by 8 4 divided by 5 5 से 5 8 से 8 तो value बच गी 4 4 divided by 15 यह हमारा answer 4 is to 15 is the answer Now the fourth question is The ratio between two number is 2 is to 3 If each number is increased by 114 then the ratio becomes 21 is to 22 Find the value number Question समझ ले पहले कि वो कह रहा है वो कह रहा है कि X और Y तो डिजित हैं जब हम इनका आगे ratio निकालते हैं तो आता है 2 is to 3 और जब हम इन X और Y डिजित के अंदर 114 प्लस कर देते हैं Suppose X प्लस 114 and Y प्लस 114 यह दो डिजित अब हमारे पास हैं अब इनका जब हम आगे ratio निकालते हैं तो आता है 21 is to 22 and हमें बोल रहे हैं कि find the value number ऐसे question में जब भी हमें find the value number बोला जाएं तो हमें X और Y की value निकालने होती हैं जिनका ratio 2 is to 3 है इस type के question निकालने के लिए एक short trick अपना ही जाती है वो है 2 is to 3 21 is to 22 इनको आपसे माइनस कर लेंगे यह आगे 19 19 क्या है इन दो ratio का difference है और 114 क्या है इसका और इसका difference होगा तो यह 19 is equal to 14 it means difference is equal to difference तो यह 19 ratio निकला है हमारा 19 ratio कितने के बराबर 114 के and एक ratio किसने के बराबर होगा 114 एक ratio की value 6 है तो 2 ratio की value कितनी होगी 12 तो 3 ratio की value कितनी होगी 18 तो यह है answer यह हमारा x और यह है y अगर हम इनका ratio निकाले अगर हम इनका आगे ratio निकालेंगे अगर simplify करके तो हमारे पास 2 is to 3 आएगा 2 So guys, this is the first part of ratio & proportional chapter if you really like it, s Jessupires subscribe my YouTube channel to our channel, b and review have any doubts in this question you have any doubts, you can mail me on studymom16 at the red gmail.com